नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 26 अगस्त, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। housekeeping व्यवस्था के तहत अब राज्यों के सभी स्कूलों की साफ सफाई का रखा जाएगा ध्यान। यूनिक आईडी से छात्र भरेंगे इंटर परीक्षा फॉर्म। लोकसभा की कार्यवाही में इन सांसदों ने बनाया अपना रिकॉर्ड। Chandrayaan 3 की सफलता के बाद ISRO अब इस मिशन को सफल बनाने की कर रहा तैयारी। एशिया कप 2023 के लिए रोहित शर्मा ने पास किया यो-यो टेस्ट। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। United India Insurance में 100 पदों पर भर्ती। सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा company United India Insurance Company Limited ने विभिन्न विभागों में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर स्केल 1 के पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की है, जिसके तहत कुल 100 पदों को भरे जाएंगे। आवेदन के लिए इच्छुक उम्मीदवार कंपनी की आधिकारिक वेबसाइट uiic.co.in पर उपलब्ध कराए गए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 14 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को रिक्तियों से संबंधित विषय में यूजी पीजी डिग्री उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ ही उम्मीदवारों की आयु 31 मार्च 2023 को 21 वर्ष से कम और 30 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी। इससे जुड़ी अधिक जानकारी व अन्य विवरणों के लिए भर्ती अधिसूचना एक बार जरूर देख लें। housekeeping व्यवस्था के तहत अब राज्य के सभी स्कूलों की साफ सफाई का रखा जाएगा ध्यान। आउटसोर्सिंग प्रक्रिया के तहत housekeeping व्यवस्था को राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में 1 सितंबर से शुरू कर दिया जाएगा। इस संदर्भ में सभी जिला पदाधिकारियों को शिक्षा विभाग के प्रशासन निदेशक द्वारा जरूरी दिशा निर्देश जारी किए जा चुके हैं। इससे जुड़ी व्यवस्थाओं की जानकारी के प्रतिवेदन भी 31 अगस्त तक मांगे गए हैं। बता दें कि सभी स्कूल के कमरों की साफ सफाई, बेंच डेस्क की सफाई, झाड़ू पोछा, शौचालय एवं यूरिनल आदि की सफाई housekeeping के लिए चयनित एजेंसियां करेंगी। साफ सफाई के साथ ही जरूरी फेनाइल, हार्पिक, तेजाब और लिक्विड हैंडवॉश भी ये एजेंसियां उपलब्ध करवाएंगी। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Gurmeet Choudhary के बारे में। Gurmeet Choudhary एक भारतीय अभिनेता और मार्शल कलाकार हैं। इनका जन्म 22 फरवरी को भागलपुर, बिहार में हुआ था। उन्हें रामायण में राम गीत हुई सबसे पराई में मान सिंह और पुनर्विवाह में जिंदगी मिलेगी दोबारा में यश सूरज प्रताप के किरदार के लिए जाना जाता है। 2012 में गुरमीत ने झलक दिखला जा 5 में भाग लिया और विजेता बनकर उभरे। उन्होंने नच बलिए 6 और फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी 5 में भी भाग लिया और दोनों में प्रथम रनर अप के रूप में उभरे। बॉलीवुड फिल्म उद्योग में Gurmeet Choudhary का पहला कदम 2015 में था, जब जब उन्हें फॉक्स स्टूडियोज इंडिया और विशेष फिल्म्स द्वारा निर्मित मनोवैज्ञानिक थ्रिलर खामोशियां में जय देव के चरित्र के रूप में चुना गया था। वह एक प्रशिक्षित मार्शल आर्टिस्ट भी हैं।
Bihar Board Intermediate वार्षिक परीक्षा 2024 को लेकर यह सूचना हुई जारी। Bihar Board Intermediate वार्षिक परीक्षा 2024 को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति patna की तरफ से महत्वपूर्ण अधिसूचना जारी की जा चुकी है। जारी हुए इस अधिसूचना में बताया गया है कि इंटर वार्षिक परीक्षा 2024 के सूचीकृत विद्यार्थियों, उनके अभिभावक, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी एवं जिला शिक्षा पदाधिकारी को सूचित किया जाता है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले नियमित एवं स्वतंत्र कोटि के सूचीकृत सभी विद्यार्थियों का डमी सूचीकरण प्रमाण पत्र जारी करते हुए उनमें मिलने वाली त्रुटियों को सुधार करने का अवसर दिया गया था। इसी संबंध में बिहार बोर्ड ने ऑनलाइन त्रुटियों में सुधार एवं परिमार्जन के बाद समिति की website senior secondary dot Bihar board dot online dot in पर विद्यार्थियों का मूल सूचीकरण प्रमाण पत्र अपलोड कर दिया है। इसके साथ ही Bihar Board Intermediate वार्षिक परीक्षा 2024 के परीक्षा आवेदन पत्र का प्रपत्र भी अपलोड कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा के लिए चौदह सौ तीस रुपये आवेदन शुल्क लगने हैं। Chandrayaan 3 की सफलता के बाद ISRO अब इस मिशन को सफल बनाने की कर रहा तैयारी। Chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग ISRO के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। Chandrayaan 3 की सफलता को देखते हुए ISRO अब खुद को सूर्य के एक मिशन के लिए तैयार कर रहा। एस सोमनाथ, जो कि ISRO के अध्यक्ष हैं, उन्होंने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि सूर्य मिशन के लिए आदित्य एल वन उपग्रह सितंबर से पहले सप्ताह में लॉन्च किया जाएगा। उन्होंने बताया कि सौर वातावरण का अध्ययन करने के लिए कोरोनोग्राफी उपग्रह को अपने गंतव्य तक पहुंचाने के लिए लगभग 15 लाख किलोमीटर की यात्रा करने में लगभग 120 दिन लगेंगे। बता दें कि श्रीहरिकोटा में भारत के रॉकेट बंदरगाह पर आदित्य एल वन अंतरिक्ष यान सूर्य का अध्ययन करने वाली पहली अंतरिक्ष आधारित भारतीय वेधशाला प्रक्षेपण के लिए तैयार की जा रही। पिता के श्राद्ध कर्म को लेकर वाराणसी के अस्सी घाट पर दिखे Pankaj Tripathi. अभी हाल में ही वाराणसी में बॉलीवुड अभिनेता Pankaj Tripathi नजर आए। दरअसल Pankaj Tripathi यहां पिता के निधन के बाद पिता के अस्थि विसर्जन के लिए पहुंचे थे। अस्थि विसर्जन के लिए वे वाराणसी के प्रसिद्ध अस्सी घाट पर नाव में सवार होकर गंगा के बीचों बीच गए और वहां उन्होंने अस्थि को प्रवाहित किया। काशी के अस्सी घाट पर क्रियाक्रम के बाद उन्होंने चाय की चुस्की ली। मालूम हो कि अभी हाल में ही Pankaj Tripathi को नेशनल अवार्ड के लिए नामित किया गया है। राज्य में नागरिक केंद्रित पुलिसिंग को बढ़ावा देने के लिए Town out post की होगी स्थापना। Town out post की स्थापना राज्य में नागरिक केंद्रित पुलिसिंग को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा है। इसके लिए इकसठ टीओपी की शुरुआत की जाएगी। हालांकि अभी तक एक सौ उनतीस टीओपी शुरू हो चुके हैं। ऐसे में कुल एक सौ नवासी टीओपी कार्यरत होंगे। कुल छप्पन टीओपी patna में ही बनाए गए हैं। कुल आठ से दस सिपाही की तैनाती प्रत्येक टीओपी में एक दरोगा या जमादार की देखरेख में कर दी गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी प्रेस वार्ता के दौरान एडीजी संजय कुमार सिंह ने पुलिस मुख्यालय के सभागार में दी है। फिर से जीएसटी के रद्द किए निबंधन को शुरू करवाने का सुनहरा अवसर। वे सभी जीएसटी करदाता जिनका निबंधन विवरणी दाखिल करने में विफलता के कारण इकतीस दिसंबर 2022 तक रद्द हो गया है, लेकिन जिन्होंने चालू कराने के लिए ससमय आवेदन दाखिल नहीं किया हो या जिनके द्वारा विवरणी दाखिल करने में विफलता के कारण निबंधन रद्दगी आदेश के विरुद्ध दाखिल अपील निरस्त हो चुकी हो या फिर उनके द्वारा विवरणी दाखिल करने में विफलता के कारण रद्द निबंधन को चालू करने के लिए दिए गए आवेदन की रद्दगी के विरुद्ध दायर अपील इस कारण निरस्त हो गया हो कि चालू करने का आवेदन ससमय दाखिल नहीं हुआ हो, उनके लिए रद्द निबंधन फिर से चालू करवाने का अच्छा अवसर है। ऐसे में निबंधन को चालू करने के लिए आप फिर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन दाखिल करने से पहले निबंधन रद्दगी आदेश की प्रभावी तिथि तक आपके द्वारा दाखिल की जाने वाली सभी विवरणियां उनके अनुसार देकर ब्याज, शास्ति तथा लेट फी के भुगतान के साथ दाखिल करनी होगी। यह आवेदन इकतीस अगस्त 2023 तक दाखिल की जा सकती है। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे बिहार संग्रहालय के बारे में। बिहार संग्रहालय ने कई कलाकृतियों को अलंकृत किया है और यहाँ आपको ऐतिहासिक जानकारियां मिलेंगी। यह बेली रोड patna में स्थित है और यहाँ का पसंदीदा दर्शनीय स्थल है। संग्रहालय ने भारत के समृद्ध इतिहास और संस्कृति को संजोए रखा है। बिहार संग्रहालय का आंतरिक बनावट वाकई काबिल तारीफ है। यहाँ का परिसर साफ सुथरा है और यहाँ की हर मूर्ति अपने गौरवशाली अतीत को परिभाषित करती है। संग्रहालय को देखने का एक विशेष समय सुबह साढ़े दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक है। दोस्तों या परिवार के साथ घूमने के लिए patna का यह पसंदीदा स्थान है। संग्रहालय में विभिन्न खंड हैं और बच्चों के लिए सबसे पसंदीदा हिस्सा बनावटी वन्य जीव वाला भाग है। मलेरिया के नए मामलों में कमी को लेकर विश्व मलेरिया दिवस के मौके पर बिहार हुआ सम्मानित। प्रदेश के सभी अड़तीस जिलों में मलेरिया के नए मामलों में कमी हो रही। स्वास्थ्य विभाग के हालिया रिपोर्ट के अनुसार मलेरिया के नए मामलों में बिहार श्रेणी दो से खिसककर श्रेणी एक में आ गया है। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य से मलेरिया के पूरी तरह से उन्मूलन के लिए 2030 तक का लक्ष्य निर्धारित किया है। चार श्रेणी में मलेरिया को विभाजित किया गया है, श्रेणी तीन, दो, एक और शून्य। बता दें कि श्रेणी का निर्धारण प्रति हजार की आबादी के हिसाब से किया जाता है। बिहार के अधिकांश जिले श्रेणी एक तक 2023 अप्रैल तक पहुंच चुके थे। मलेरिया के निर्धारित श्रेणी दो से एक से पहुंचने के लिए बिहार को वर्ष 2015 से 2021 के बीच विश्व मलेरिया दिवस के मौके पर सम्मानित भी किया गया। डॉक्टर अशोक, जो कि वेक्टर जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम पदाधिकारी और अपर निदेशक हैं, उन्होंने बताया कि वर्ष 2030 तक देश में से मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य निर्धारित हुआ है। patna के गंगा नदी में तैरता मिला राम नाम लिखा पत्थर। एक खबर सामने आई है जहां पता चला है कि patna के गंगा नदी में पानी में तैरता हुआ पत्थर नजर आया, जिसे देखकर लोग काफी हैरान हुए। राम नाम लिखे तैरते हुए पत्थर की खबर जैसे ही लोगों के बीच फैली, लोगों की भीड़ वहां देखने को उमड़ गई। फिलहाल इस पत्थर को राजा घाट के पास मौजूद एक मंदिर में के प्रांगण में रखा गया है। लोग, लोगों के कहे अनुसार यह राम सेतु का शिला है। लोगों द्वारा पत्थर की पूजा अर्चना भी शुरू की गई है। लोग इस पत्थर के दर्शन कर खुद को बड़ा ही धन्य मान रहे हैं। साथ ही राजा घाट का नाम बदलकर राम घाट रखने की भी बात कह रहे हैं।
राजभवन और राज्य सरकार के बीच चल रहे विवाद के मामले को सीएम नीतीश ने नकारा। राजभवन और राज्य सरकार के बीच चल रहे विवाद के मामले को सीएम नीतीश ने नकारा। राजभवन और राज्य सरकार के बीच बीते कुछ दिनों में वीसी की नियुक्ति को लेकर विवाद गहराता नजर आ रहा था। इससे लेकर बिहार राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के अपमान का आरोप बीजेपी लगातार महागठबंधन की सरकार पर लगा रही थी। हालांकि चल रही इन्हीं विवादों के बीच नीतीश कुमार राजभवन पहुंचे, जहां उन्होंने राज्यपाल से मुलाकात की। इस मुलाकात के ठीक बाद उन विज्ञापनों को वापस ले लिया गया जो पांच विश्वविद्यालय के कुलपति की नियुक्ति के लिए राज्य सरकार द्वारा निकाला गया था। इन सभी विज्ञापन संख्या को शिक्षा विभाग ने नोटिफिकेशन निकालकर वापस ले लिए हैं। वहीं राजभवन और राज्य सरकार के बीच चल रहे विवाद पर जब सीएम नीतीश से सवाल किया गया तो उन्होंने इससे इनकार कर दिया। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि राजभवन के साथ कोई टकराव नहीं है। हालांकि अब सभी कयासों पर विराम लग चुका है जब से विज्ञापन वापस ले लिए गए। शरीर में टेप से चिपकाकर शराब तस्करी का नया मामला गया जिले में आया सामने। बिहार में शराबबंदी के बाद शराब तस्कर एक से एक तरकीब तस्करी के लिए निकाल रहे हैं। अब एक और शराब तस्करी का मामला सामने आया है, जिसे पुलिस द्वारा बेनकाब किया गया। दरअसल पुलिस ने गोपालगंज से दो ऐसे तस्करों की गिरफ्तारी की जो शरीर में छिपाकर शराब की तस्करी करते पकड़े गए। फिलहाल इन्हें पुलिस द्वारा न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। बता दें कि ये तस्कर गया के कुचायकोट थाना क्षेत्र के बथना कुटी गांव के पास वाहन जांच के दौरान पकड़े गए। जब इन तस्करों की तलाशी ली गई तो ये शरीर में देसी शराब के टेट्रा पैक को टेप से चिपकाकर तस्करी करने के लिए ले जा रहे थे। ये टेट्रा पैक शराब पूरे छप्पन पीस थे जिसे यूपी से लाया जा रहा था। यूनिक आईडी से छात्र भरेंगे इंटर परीक्षा फॉर्म। अब यूनिक आईडी से राज्य के 15 लाख छात्रों के इंटर परीक्षा फॉर्म भरे जाने वाले हैं। यह यूनिक आईडी छात्रों को पंजीयन फॉर्म भरने के समय ही दे दिया गया था। अब इंटर परीक्षा फॉर्म यूनिक आईडी के जरिए ही छात्र द्वारा भरे जाएंगे। बोर्ड के मुताबिक हर छात्र के पंजीयन और परीक्षा फॉर्म में एक ही यूनिक आईडी रहेंगे। बता दें कि ऐसा पहली बार है जब बोर्ड द्वारा किसी तरह की यूनिक आईडी की व्यवस्था की जा रही। मिली जानकारी के अनुसार इसे मैट्रिक की परीक्षा में भी लागू किया जाएगा। रिजल्ट तैयार करने और डिजी लॉकर में भी इसका इस्तेमाल किया जाएगा। ऐसे में छात्र कदाचार जैसे कारनामे नहीं कर पाएंगे। वह फर्जी छात्रों को पकड़ना भी आसान होगा। प्रदेश के कई जिलों में बारिश के आसार। प्रदेश में मौसम का मिजाज बदलने लगा है। पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश अब रुक गई है। दो दिनों में हुई बारिश से एक तरफ जहां किसानों के चेहरे पर खुशी लौटी है, तो वहीं दूसरी तरफ शहरी इलाकों में जल जमाव जैसे हालात उत्पन्न हो गए हैं, जिससे सरकार और निगम की पोल खुल रही है। हालांकि इधर विभाग की माने तो 26 अगस्त को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर मध्य, उत्तर पूर्वी और दक्षिण मध्य, दक्षिण पूर्व के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। बता दें कि katihar, kishanganj, madhepura, purnea, supaul और अररिया जिलों में एक या दो स्थानों में भारी बारिश होने की संभावना है। इधर किसानों का कहना है कि अगर कुछ और बारिश होते तो धान की फसलों के लिए काफी फायदा मिलता। दक्षिण बिहार के कई जिलों में जलस्तर में कमी देखी जा रही है। इसका एकमात्र कारण है नदियों में पानी का नहीं होना। वहीं अगर तेज बारिश नहीं होती है तो आने वाले दिनों में दक्षिण बिहार में जल संकट जैसी समस्या उत्पन्न हो सकती है।
लोकसभा के कार्यवाही में इन सांसदों ने बनाया अपना रिकॉर्ड। जदयू के दो सांसदों ने लोकसभा की कार्यवाही में उपस्थिति को लेकर अपना नाम दर्ज किया है। जदयू के इन दो सांसदों ने सबसे अच्छे और खराब दोनों में ही अपना रिकॉर्ड दर्ज करवाया। बता दें कि भागलपुर के जदयू सांसद अजय मंडल बिहार के सांसदों में सबसे कम उपस्थिति दर्ज करवाने वाले सांसदों में पहला नंबर पर आ चुके हैं। मात्र बत्तीस प्रतिशत ही इनकी उपस्थिति दर्ज की गई है। वहीं supaul से जदयू सांसद दिलेश्वर कामत सौ प्रतिशत अपनी उपस्थिति दर्ज करवा कर देश के गिने चुने सांसदों की सूची में शामिल हो चुके हैं। वहीं कम उपस्थिति दर्ज करवाने के बाद भी अच्छा प्रश्न पूछने में उन्होंने अपना रिकॉर्ड बनाया है। यह रिकॉर्ड उन्होंने एक सौ अठासी प्रश्न पूछकर बनाया। 28 अगस्त को एक से आठवीं तक के छात्रों का होगा मासिक मूल्यांकन। 28 अगस्त को एक से आठवीं तक के छात्रों का सरकारी स्कूलों में मासिक मूल्यांकन होने वाला है। इसके लिए मासिक मूल्यांकन का फॉर्मेट राज्य के सभी प्राथमिक और मध्य विद्यालय के स्कूलों को भेज दिया गया है। इस फॉर्मेट के अनुसार सभी जानका-, सभी जानकारी को शिक्षकों द्वारा भरा जाएगा। फिर उन बच्चों का वार्षिक रिपोर्ट इसी मासिक मूल्यांकन के आधार पर तैयार किया जाएगा। बता दें कि यह मासिक मूल्यांकन अगस्त के साथ साथ अक्टूबर, नवंबर, जनवरी और फरवरी माह में भी किया जाएगा। जल्द होंगे पंचायत प्रतिनिधियों के एक हजार एक सौ छियालीस पदों पर उपचुनाव। राज्य में जल्द ही पंचायत प्रतिनिधियों के एक हजार एक सौ छियालीस पदों पर उपचुनाव होने की खबर सामने आई है। बता दें कि नौ सौ नौ पंच के पद फिलहाल इसमें रिक्त हैं। मतदाता सूची का पुनर्निरीक्षण पंचायत उपचुनाव के लिए किया जा रहा है, जिसके तहत लोगों से दावा और आपत्ति की मांग की गई है। राज्य निर्वाचन आयोग उपचुनाव की तारीख का ऐलान मतदाता सूची को अंतिम रूप देने के बाद करेगा। सबसे अधिक पंच के ही पद पर पंचायत प्रतिनिधियों में उपचुनाव होने वाले हैं। चारा घोटाला मामले में सत्रह अक्टूबर को होगी सुनवाई। लालू पक्ष के वकील ने स्वास्थ्य का दिया हवाला। बीते ही दिनों सुप्रीम कोर्ट में चारा घोटाला मामले में राजद सुप्रीमो लालू यादव द्वारा अपना पक्ष रखा गया। लालू यादव के वकील ने कोर्ट में सुनवाई के दौरान स्वास्थ्य का हवाला देते हुए कहा कि उनकी किडनी का ट्रांसप्लांट अभी हाल में ही हुआ है, ऐसे, ऐसे में उनकी जमानत को बरकरार रखा जाए। इस बात का सीबीआई के वकील द्वारा विरोध किया गया। अब इस मामले पर सत्रह अक्टूबर को अगली सुनवाई की जाएगी। बता दें कि इन दलीलों को लेकर additional solicitor general Surya Prakash V Raju द्वारा कहा गया है कि लालू यादव का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, लेकिन वे बैडमिंटन खेल रहे हैं। वहां सीबीआई के वकील द्वारा लालू यादव को जमानत देने के फैसले को गलत बताया गया। साथ ही कहा गया कि वे इस बात को कोर्ट में साबित करेंगे। सीबीआई मामले में लालू यादव को CM Nitish Kumar बेचारा वाले बयान पर सम्राट चौधरी की प्रतिक्रिया। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने सीबीआई मामले में राजद अध्यक्ष लालू यादव की सुनवाई पर नीतीश कुमार के बेचारे वाले बयान पर तीखा प्रहार करते हुए कहा कि नीतीश कुमार ने ही लालू यादव को जेल भेजने का काम किया है। नीतीश कुमार के नेताओं के द्वारा ही लालू यादव पर चार्जशीट की गई थी। चारा घोटाले में नीतीश कुमार ने ही जेल भिजवाया था। सीएम की ही कृपा है। नीतीश कुमार को तो शर्म आनी चाहिए। जदयू के नेता शरद यादव, राजद के नेता शिवानंद तिवारी और जदयू के ललन सिंह सभी ने लालू यादव के खिलाफ सीबीआई को सबूत दिए थे। विपक्षी गठबंधन इंडिया की बैठक जो मुंबई में होने वाली, इसे लेकर उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को दो तीन स्टेट के छोटे संयोजक बनाने की तैयारी है, इसी के लिए वो इंडिया के गठबंधन में गए हैं। वहीं नीतीश कुमार के एनडीए छोड़ने की वजह बताते हुए सम्राट चौधरी ने कहा कि प्रधानमंत्री बनने के लिए उन्होंने एनडीए को छोड़ा है।
एशिया कप 2023 के लिए रोहित शर्मा ने पास किया योयो टेस्ट। एशिया कप नजदीक है और भारतीय क्रिकेट टीम बेंगलुरु में नेशनल क्रिकेट एकेडमी में अपने कैंप में व्यस्त है। इस कैंप में 17 में से 14 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है और आयरलैंड दौरे से तीन खिलाड़ी जल्द ही बेंगलुरु पहुंचेंगे। इन सभी खिलाड़ियों का योयो टेस्ट कराया जाएगा। विराट कोहली, रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या और अन्य खिलाड़ियों ने यह परीक्षा पास कर ली है, लेकिन केएल राहुल, जिनकी फिटनेस एक बड़ी चिंता है, ने योयो टेस्ट में हिस्सा नहीं लिया। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 में चित्तौड़गढ़ पर कब्जा किया। बंगाल के क्रांतिकारियों ने 1914 को कलकत्ता में ब्रिटिश बेड़े पर हमला कर 50 माउजर और छियालीस हजार राउंड गोलियां लूटी। तेलुगु फिल्मों के सुपरस्टार चिरंजीवी ने 2008 में अपनी नई पार्टी प्रजा राज्यम का उद्घाटन किया। हिंदी साहित्य के एक महान उपन्यासकार चतुरसेन शास्त्री का जन्म 26 अगस्त अठारह सौ इक्यानवे को हुआ था। भारत रत्न सम्मानित मदर टेरेसा का जन्म 26 अगस्त 1910 को हुआ था। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और स्वतंत्रता सेनानी बंसी लाल का जन्म 26 अगस्त 1927 को हुआ था। हीरो साइकिल्स के सह संस्थापक और समाज सेवी ओम प्रकाश मुंजल का जन्म 1928 को हुआ था। प्रसिद्ध राजनेत्री संजय गांधी की पत्नी मेनका गांधी का जन्म 26 अगस्त 1956 को हुआ था। प्रसिद्ध साहित्यकार गीत गजल दिनेश रघुवंशी का जन्म 26 अगस्त 1964 को हुआ था। भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध सहायक अभिनेता इंद्र कुमार का जन्म 26 अगस्त 1972 को हुआ था। प्रसिद्ध विधिवेत्ता, शिक्षा प्रेमी, रचनाकार तथा बांग्ला भाषा के प्रसिद्ध कवि और संगीतकार अतुल प्रसाद सेन का निधन उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी तथा हिंदुस्तानी सेवा दल के संस्थापक एन एस हार्डिकर का निधन 26 अगस्त 1975 को हुआ था। प्रसिद्ध अभिनेता और दूरदर्शन कलाकार ए के हेंगल का निधन 26 अगस्त 2012 को हुआ था। व्हाट्सएप में जल्द आप बिना नाम डाले भी क्रिएट कर पाएंगे ग्रुप्स। मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक के जरिए बताया है कि जल्द यूजर्स को व्हाट्सएप में एक नया फीचर मिलेगा, जिसकी मदद से वे बिना नाम डाले भी दोस्तों के साथ ग्रुप्स बना पाएंगे, यानी ग्रुप नेम की जरूरत नहीं होगी। मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक पोस्ट में लिखा है कि जब आप चैट में शामिल होने वाले लोगों के आधार पर व्हाट्सएप ग्रुप का नाम रखना चाहते हैं और उसके आपके पास कोई दूसरा नाम ना हो तो ऐसा फीचर जल्द ऐप में आने वाला है। फिलहाल व्हाट्सएप में ग्रुप्स बनाने के लिए उसका नाम रखना जरूरी होता है, जबकि फोटो और ग्रुप डिस्क्रिप्शन ऑप्शनल होते हैं। जल्द यूजर्स को ग्रुप के नाम भी लिबर्टी मिलेगी और वे बिना नाम के भी ग्रुप बना पाएंगे। हालांकि इस स्थिति में व्हाट्सएप अपने आप ग्रुप में मौजूद लोगों के नाम के आधार पर ग्रुप का नाम रख लेगा। यदि एडमिन को ये पसंद नहीं आता है तो वे इसे किसी भी समय बदल सकता है। बिना नाम वाले व्हाट्सएप ग्रुप में केवल छः लोग ही ऐड हो पाएंगे। अगर छः लोगों से ज़्यादा का व्हाट्सएप ग्रुप बनता है तो आपको ग्रुप का नाम देना ही होगा। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र द्वारा जारी एक पत्र में प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए गए जा रहे हैं और पत्र का जवाब मांगा जा रहा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के अधीन किसी भी संगठन द्वारा ऐसा कोई पत्र जारी नहीं किया गया है।
बिना खबर दिए जदयू कार्यालय पहुंच बीपी मंडल के चित्र पर माल्यार्पण करने पहुंचे सीएम नीतीश। बीते ही दिनों बीपी मंडल के जयंती को लेकर patna में राजकीय कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस राजकीय कार्यक्रम में नीतीश कुमार के शामिल होने की खबर भी सामने आई। कार्यक्रम समाप्ति के बाद बिना किसी को जानकारी दिए अचानक से नीतीश कुमार जदयू कार्यालय पहुंचे। जदयू कार्यालय आने के दौरान बीपी मंडल के चित्र पर सीएम नीतीश ने माल्यार्पण किया। इस दौरान राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भी कार्यालय में मौजूद नहीं थे। हालांकि जानकारी मिलते ही ललन सिंह बिना देर किए कार्यालय पहुंचे, लेकिन तब तक यहां से रवाना होने के लिए नीतीश कुमार अपनी गाड़ी में बैठ चुके थे। इस दौरान नीतीश कुमार ने मुस्कुराते हुए ललन सिंह की क्लास लगा दी और कहा कि आप अपने कमरे में ही बैठिए, हम आपके कमरे में गए थे लेकिन आप यहाँ मौजूद नहीं थे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में अपने आपने कितना सही जवाब दिया है, इस कृपया करके हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में चुनाव आयोग ने मतदाताओं की अधिक भागीदारी को प्रोत्साहित करने के लिए किसको नेशनल आइकन बनाया है? ऑप्शन ए है एम एस धोनी, ऑप्शन बी है सचिन तेंदुलकर, ऑप्शन सी है विराट कोहली, ऑप्शन डी है जसप्रीत बुमराह। इसका सही उत्तर है सचिन तेंदुलकर। हाल ही में नौसैनिक अभ्यास मालाबार का सत्ताईसवां संस्करण किस देश में संपन्न हुआ है? ऑप्शन ए है जर्मनी, ऑप्शन बी है जापान, ऑप्शन सी है अमेरिका, ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया। इसका सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में 22 अगस्त को किस शहर का स्थापना दिवस मनाया गया? ऑप्शन ए है मद्रास, ऑप्शन बी है गोवा, ऑप्शन सी है केरल, ऑप्शन डी है बिहार। इसका सही उत्तर है मद्रास। उद्वंत प्रकाश के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है मौलिक कवि, ऑप्शन बी है बोधराज, ऑप्शन सी है परमल, ऑप्शन डी है विद्यापति। इसका सही उत्तर है मौलिक कवि। मौर्यकालीन स्थापत्य कला के साक्ष्य निम्न में से कहां से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए है पाटलिपुत्र, ऑप्शन बी है बराबर, ऑप्शन सी है राजगिरी, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है इनमें से सभी। बीते ही दिनों हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमारे कमेंट बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है एच के शर्मा, रंजीत मिश्रा, रामचंद्र सिंह, सलीम अंसारी, मोहम्मद फिरोज, धनुप्रिया, विजय कुमार मंडल। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार वर्तमान में बिहार के सबसे लोकप्रिय सांसद कौन है?
आप अपना जवाब हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।